हे गाइस, आज की इस वीडियो में आप लोगों को मैं बताऊंगा कि आप लोग सिंगल टाइम पे मल्टीपल प्लेटफॉर्म पे कैसे लाइव कर सकते हो। जैसे कि आप लोग YouTube पे तो कर ही रहे हो, इसके साथ साथ आप Facebook पे कर सकते हो, Instagram पे कर सकते हो, Twitch पे कर सकते हो, या उसके अलावा अदर जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है आप वहाँ पे भी कर सकते हो। अब इसके लिए आपको कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन या प्लान नहीं लेना है। जो मेथड आपको मैं बताने वाला हूँ ये मेथड होने वाला है हंड्रेड एंड वन परसेंट फ्री। अब जैसा कि आप लोग जानते हो, अगर आप किसी काम को कर रहे हो जो कि डिजिटल वर्ल्ड में है तो वहाँ पे आपको अपनी कम्युनिटी स्ट्रॉन्ग करना बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है। मतलब कि आपको उस हर प्लेटफॉर्म पे एक्टिव होना पड़ता है जहाँ पे आपके कंटेंट के रिलेटेड ऑडियंस होती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका चैनल गेमिंग या एजुकेशन के रिलेटेड है तो फिर आपको YouTube के साथ साथ Facebook पर भी अपना कंटेंट पोस्ट करना पड़ेगा, वहाँ पर भी लाइव करना पड़ेगा। Because जो ऑडियंस आपके YouTube तक नहीं पहुँच पाती है तो वो आपका कंटेंट Facebook पर देख लेगी, और जो ऑडियंस आपके Facebook पर नहीं पहुँच पाती है तो वो आपका कंटेंट YouTube पे देख लेगी। और यहाँ पे तो आपको डबल बेनिफिट है, मतलब कि आप अपना जो Facebook पेज है उसे मोनेटाइज करवा के वहाँ से भी अर्निंग कर सकते हो, यानी कि एक वीडियो से आप डबल अर्निंग कर सकते हो। तो ये तो वही बात हो जाएगी ना, एक तीर में दो निशाने लगाए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो फिर आपने YouTube के हर फीचर को छेड़ना है, मतलब लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है, कमेंट करना है, मतलब सब कुछ करना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हमें सबसे पहले डाउनलोड करना पड़ेगा प्लगइन। तो जो प्लगइन का नाम है वो है मल्टीपल RTMP plugin. तो चलिए पहले डाउनलोड कर लेते हैं।
तो सबसे पहले आपने जाना है गूगल डॉट कॉम पे और यहाँ पे प्लगइन को डाउनलोड करना है। उसके लिए आपने टाइप करना है multiple R T M P output plugin. First link first website मिल जाएगी O B S project dot com के नाम से, इस पर आपने क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। 2020 का ये प्लगइन है, अभी तक यही वाला प्लगइन इनका चल रहा है लेटेस्ट में। तो चलिए डाउनलोड कर लेते हैं, गो टू डाउनलोड्स में क्लिक करते हैं और यहाँ पे आपको दो वर्जन देखने को मिल जाएंगे, एक पोर्टेबल जिप फाइल और एक ई एक्स ई फाइल।
ये वर्जन काफ़ी ज़्यादा पुराना है बट आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी because free में मिल रहा है, तो हमारा काम बनना चाहिए, बस यही चीज़।
और जो ये वर्जन है 2.8 लेटेस्ट में यही चल रहा है, तो आप कोई भी कर सकते हो। मैं सेटअप वाले को करूँगा because ये ईजी होता है इंस्टॉल करने के लिए। डबल क्लिक करते हैं और इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं। अब ये जहाँ पे आपका OBS होगा वहीं पर ये डायरेक्टली इंस्टॉल हो जाएगा, कुछ और करने की आपको यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। क्लोज करते हैं और उसके बाद आपको OBS को ओपन करना है, यानी कि OBS स्टूडियो को। तो यहाँ पे आप देखोगे मल्टीपल आउटपुट नाम से आपको यहाँ पे प्लगइन दिखाई देगा। अगर आपके पास नहीं आ रहा है तो आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ पे डॉक्स में जा सकते हो और नीचे मल्टीपल आउटपुट प्लगइन को इनेबल कर सकते हो। तो चलिए मैं इनेबल कर लेता हूँ।
और अगर आपका फिर भी नहीं आता तो एक बार आप सिस्टम को रिस्टार्ट भी कर लेना, because कई बार बग वगैरह होता है तो नहीं शो करता है।
उसके बाद आपने क्या करना है, अपनी YouTube की स्ट्रीमिंग की लगानी है सबसे पहले तो। तो YouTube की स्ट्रीमिंग की लगाते हैं, यहाँ से सिंपल जाते हैं
और यहाँ पे टाइटल वगैरह एडिट करना मैं आपको नहीं बताऊंगा because ये चीज़ें मैंने ऑलरेडी बहुत बारी बताई हुई हैं। सिंपल यहाँ पे आपको स्ट्रीम की को कॉपी करना है।
ओके, तो चलिए हम लोग चलते हैं सेटिंग्स में और यहाँ पे स्ट्रीम के अंदर और अपनी जो की को यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं और अप्लाई करते हैं, ओके करते हैं। उसके बाद आपने यहाँ पे Facebook की की लगानी, तो वो कहाँ पे लगानी, चलिए सबसे पहले Facebook की की मैं दिखाता हूँ निकालनी कैसे है। लाइव पे जाते हैं, पेज के अंदर यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे, go live and create event. तो सबसे पहले मैं इसे टेस्ट एज ए टेस्ट करूँगा गो लाइव वाले को और सिलेक्ट कर लूँगा।
तो यहाँ पे आपने वेबकैम और स्ट्रीमिंग सॉफ्टवेयर में से आपने सेलेक्ट करना है स्ट्रीमिंग सॉफ्टवेयर को, यानी कि हम स्ट्रीमिंग सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं। और यहाँ पे आपको स्ट्रीमिंग की दिखाई देगी, तो इसको आप यहाँ से कॉपी कर सकते हो। और कॉपी करने के बाद हम लोग वापस से चलते हैं अपने सॉफ्टवेयर में और यहाँ पे ऐड न्यू टारगेट पे क्लिक करना है। अब टारगेट का नाम आप कुछ भी दे सकते हो, इससे कोई डिपेंड नहीं करता है। आप अपना नाम भी दे सकते हो या फिर उसका बता सकते हो जहाँ पे आप स्ट्रीम कर रहे हो। मैं Facebook इसलिए लिख रहा हूँ because मैं Facebook पे स्ट्रीम कर रहा हूँ, ताकि मुझे याद रहे आगे चल के। अब यहाँ पे आपने आर टी एम पी की लगानी है, उसके अलावा आपको सर्वर यू आर एल भी लगाना पड़ेगा, तो वो आप कैसे लगा सकते हो। वापस से अपने Facebook में जाना, एडवांस में क्लिक करना और यहाँ पे आपको सर्वर यू आर एल मिल जाएगा, तो इसको आपने सिंपल यहाँ से कॉपी करना है और यहाँ पे जाके आपने पेस्ट कर देना है। उसके बाद आपने यूज़र नेम पासवर्ड नहीं लगाना है और जो इसकी इनकोडर सेटिंग है वो गेट फ्रॉम OBS है, तो आप यहाँ पे कर सकते हो। अगर आपके पास एक्सटर्नल ग्राफिक कार्ड है तो आप ग्राफिक कार्ड को सिलेक्ट कर सकते हो। एक आपका हो जाएगा YouTube यानी सीपीयू पर और ये वाला जीपीयू पे, इस तरीके से कर सकते हो, या फिर दोनों OBS से ही कर सकते हो, मतलब जो सेटिंग्स OBS में है वही वाली चलने दो।
अगर आप इस चीज़ को लैपटॉप में कर रहे हो तो आपने सिंपल गेट फ्रॉम OBS वाला करना है, because कई लैपटॉप में एक्सटर्नल ग्राफिक कार्ड नहीं होता है।
उसके बाद आपने यहाँ पे जो इनकोडर ऑडियो की सेटिंग्स भी आप देख लेना, गेट फ्रॉम OBS ही कर लेना, सिंपल मेथड यही है। और यहाँ पे बिट रेट,
अगर आप बिट रेट के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हो तो इसके रिलेटेड मैंने एक कंप्लीट वीडियो बना के डाली है, कैसे किस तरीके से और कितनी इंटरनेट स्पीड के लिए कितना बिट रेट रिक्वायर्ड होता है। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हो तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो वीडियो भी आप लोग जाके चेक कर सकते हो।
रेजोल्यूशन की बात की जाए तो यहाँ पे आप अपना कस्टम रख सकते हो, जैसे 480 में लगाना है या किसी तरीके से, तो आप इस तरीके से यहाँ लिख सकते हो 190 28। और अगर आप नहीं लगाना चाहते हो तो ये बाय डिफ़ॉल्ट OBS वाला सिलेक्ट कर लेगा जितना भी है। और यहाँ पे बाकी बची सेटिंग को आपने सिंक कर लेना OBS के साथ, जितनी भी सेटिंग्स बची रहेंगी वो OBS के साथ ऑटोमेटिकली सिंक हो जाए, मतलब जो भी सेटिंग्स हमने OBS में की है वो इसमें सिंक हो जाए। तो सिंपल आपने इतना करना है। उसके बाद अपनी आप वीडियो फोटोज़ को यहाँ पे ऐड कर लो, जो भी वीडियोज़ को आप स्ट्रीम करना चाहते हो, लाइव करना चाहते हो। जैसे मैं टेस्ट वीडियो ये वाली लगा रहा हूँ। उसके बाद हमने सिंपल यहाँ पे क्लिक करना है स्टार्ट स्ट्रीमिंग, और आपकी दोनों जगह पे स्ट्रीमिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो चलिए क्लिक करते हैं स्टार्ट स्ट्रीमिंग पे। तो देखा आपने यहाँ पे भी आपकी स्टार्ट स्ट्रीमिंग हो गई और Facebook पर भी आपकी स्ट्रीमिंग स्टार्ट हो गई। तो चलिए अब चेक करते हैं अब ये किस वजह से हुआ, because हमने जो सेटिंग को सिंक कर लिया था। अगर आप सिंक नहीं करोगे तो आप अलग अलग भी कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देखोगे जो मेरी स्ट्रीमिंग है वो Facebook पे स्टार्ट हो चुकी है। मैंने टेस्ट रखा है, मैं इसको नहीं ब्रॉडकास्ट करने वाला हूँ। और यहाँ पे यूट्यूब पे जाके देखोगे 10 सेकंड पहले यहाँ पे भी आपकी जो स्ट्रीमिंग है वो स्टार्ट हो चुकी है। तो दोनों जगह पे आपकी स्ट्रीमिंग एक साथ स्टार्ट हो चुकी है। तो इससे आप अपनी ऑडियंस को जब लाइव करोगे तो वहाँ पे बोल सकते हो कि रमेश ने हमें Facebook पर ये बोला है और सुरेश ने हमें बोला है यूट्यूब पर, तो ऑडियंस को पता लगेगा कि आप दो जगह पे स्ट्रीम कर रहे हो। तो उसके बाद वो लोग जाके चेक करेंगे कि हाँ आप यूट्यूब पर भी लाइव हो, Facebook पर भी लाइव हो, इससे आपकी इंगेजमेंट भी बढ़ेगी। और उसके बाद आप स्ट्रीमिंग को एंड भी कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप और टारगेट को ऐड करना चाहते हो जैसे इंस्टाग्राम या Twitch या कोई और थर्ड पार्टी प्लेटफॉर्म, तो आप उसको भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। सपोज आप यहाँ पे इंस्टाग्राम करना चाहते हो
और अगर आपको इंस्टाग्राम यूआरएल और इंस्टाग्राम की की नहीं पता कि कैसे लेनी है तो उसके लिए भी मैंने वीडियो बना के अपने चैनल पे डाली हुई है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप लोग वो चेक कर सकते हो।
तो आप इंस्टाग्राम की यहाँ पे आरटीएमपी सर्वर की और वगैरह लगा सकते हो, तो उसके बाद इसको भी आप यूज़ कर सकते हो। अगर आपको की लगाना नहीं आता तो उसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के डाली है, आप वो भी जाके चेक कर सकते हो।
तो अगर आपका सिस्टम हाई कॉन्फ़िगरेशन का है तो आप इसमें पाँच छः स्ट्रीम तक एक साथ कर सकते हो, बट अगर आपका सिस्टम लो कॉन्फ़िगरेशन का है तो मैं आपको ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूंगा कि दो तीन से ज़्यादा स्ट्रीम आप एक साथ करो। तो होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट इस तरह की किसी और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।